मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन को दबाए उसके बाद इस बेल आकन को दबाना ना भूले अधिक्तम और निम्नतम वैल्यू कैसे आप निकालेंगे उस पर अधारित आज का कोस्टन है फर्स कोसन आपके सामने यदि पी क्यू आर प्राक्रिक्तिक संख्याएं है यानि नेच्रल नंबर है और पी प्लस क्यू प्लस आर तीनो का सम कितना दिया हुआ है 10 हो तो पी क्यू आर का अधिक्तम मान यानि मैक्सिमूम वैल्यू क्या होगा वो निकालना है और आपके सामने चार ओप्सन भी दिया हुआ है यानि पी क्यू आर का अधिक्तम वैल्यू आपको निकालना है किसका निकालना है पी क्यू आर का अधिक्तम वैल्यू निकालना ह फ्रेंट इसमें आपको क्या करना है तो कि P PLUS Q PLUS R EQUAL TO 10 दिया हुआ है इसमें 3 VALUE है पहरा VALUE P है सकेंड Q है और थर्ड क्या है R है ना तो 10 में आप क्या काम किजिएगा 3 से भाग दे दिजिए तो 10 में 3 से भाग दे दिजिए देखे कितना आता है 339 यहां 10 में 9 को माइनस कीजिएगा तो आएगा 1 फिर यहां लगेगा 0 तो इसके बदले में यहां दसम्मलब 339 फिर 1 फिर 0 लगाएगा तो फिर 3 आएगा यानि 3.3 आता रहेगा यहां जब 10 में यानि 10 में 3 से भाग देते हैं तो नमबर आता है 3.333 एंड सों तो आप क्या देख रहे हैं दसम्मलब के बाद अगर 0.5 हो तो उसका वेल्य 1 मान देते हैं अगर 0.5 से कम हो तो इसको मैं इग्नॉर कर देता हूं तो इसका दसमुलब के बाद ज hele number है या 0.5 से कम है इसलिए इस नमबर को हम इंगनॉर कर देंगे तो रख क्या जया 3 तो पी का वेल्यु भी 3 लेंगे यानि दो वेल्यु हम सेम लेंगे 3 है, चुकि यह 0.5 से कम है, इसलिए इसको ignore कर देंगे, तो P और Q का value same लेंगे अब total value कितना है, 10 है, तो P 3, Q 3, तो 3 पलस 3, 6, total value है 10 तो बताइए R का value कितना हो जाएगा, 4 होगा ना, और सब को जब add कर दीजेगा, तो 10 आ जाएगा so clear है, P का value हम 3 लेंगे, Q का value भी 3 लेंगे और R का value 4 लेंगे, हमें निकालना है P, Q, R का अधिक तैमान यानि maximum value, जो P, Q, R का maximum value के लिए हमें क्या करना है P का value 3 दियावा है लिख दिए 3, multiply, Q का value 3 दियावा है, लिख दिए 3, multiply आर के वेल्यू फोर दिया हूँ है लिख दिए फोर अज सब को प्रोडक्त कर दिए गा तो वेल्यू आएगा फोर थरी जाग ट्वेल्ब ट्वेल्ब थरीजाग थर्टी शिक्स यह आपका इंसर होगा जो ओप्शन इसका क्या होगा एंसर ऑप्शन ए के लिए बहुत आसान इसको एकनार करता है तो पी थरी लोगा क्यों भी तो निशक्ति वेल्यू निकल जाता है अगर पी क्यू और प्राक्तितिक संख्याएं है और P plus Q plus R का value 17 है यानि 17 है तो अधिक्तम मान P Q R का क्या होगा वो आपको निकालना है फ्रेंड जो first question और second question सेम ही है कि अबर मैं number change कर दिया हूँ इसको आप देखिए यहाँ पर P plus Q plus R 17 दिया हुआ है दिया हुआ है ना P plus Q plus R equal to 17 है तो अब मैं क्या बताया हूँ यहां three terms है first second and third three terms है है ना तो 17 में हम three से भाग देंगे यह आपको टेक्निक में बताया हूँ तो 17 में three से भाग दिए अब लगाए कितना से लगेगा 3 5 जा 15 नहीं लगेगा 3 5 जा 15 17 में 15 चला जाएगा तो आएगा 2 अब यहां पर जब 0 दिजिएगा तो यहां पर रहागा the sum love three six जा 18 फिर यहां पर रहाजाएगा remainder two तो रहने दिजिए आप ज़्यादा करने की ज़रूरत है नहीं तो 17 में जब आपने three से भाग दिया तो इसका value आया 5.6 अब देखिए the sum love के बाद जो number है वह 0.5 में क्या बताया हूँ the sum love के बाद जब कोई number हो कितना 5 या 5 से ज़्यादा हो तो उसको हम one मान लेंगे तो देखिए यह दसमलाव के बाद जो नंबर है 5 या 5 से ज़्यादा है 5 से ज़्यादा है 6 है तो जितना यहां नंबर दिया हुआ है उसमें एक 8 हो जाएगा टो कितना हो जाएगा 6 अगर 5.4 होता तो 4.4 point 5 से कम है इसे उसको इगनोर का देते जब point 5 हो या point 5 से ज़्यादा हो तो जितना यहां नंबर है उसमें एक को हम 8 कर देंगे, तो यहाँ पर 5.6 है, 0.5 से ज़्यादा है, तो इसमें 8 कर दीजिएगा, तो कितना हो जएगा, 6, तो 2 value हम सेम लेंगे, यह P का value भी 6 लेंगे, Q का value भी 6 लेंगे, राइट, अब राग्या R का value कियाना, कितना होना चाहिए, तो 6 पला 6, 12, तो टोटल value कितना है, 17, तो 17 में 12 को माइनस कर दीजिएगा, तो कितना हैगा, 5 आएगा न, और सबको जब 8 कीजिएगा, तो यह 17 के एक्क्वल भी आजाता है, सबको 8 कीजिएगा, इक्क्वल टू 17 भी आजाता है, तो यह क्लियर हो गया, कि P का value हम 6 लेंगे, इक्क्वल टू, तो P का value 6, इसमें रखिए, 6 मल्टिप्लाए, Q का value भी 6, मल्टिप्लाए, R का value कितना है, 5, राइट, सबको मल्टिप्लाए कर दीजिए, नहीं, तो देखिए 6 मल्टिप्लाए, 6, 5 जा, 30, 6 को जब 30 से मल्टिप्लाए किजिएगा, 180, सो ओप्शन देखिए कहा है, 180, यानि ओप्शन सी रहीज का maximum value हो जाएगा, फिछलते हैं, question number 3 की और, यदि PQR प्राकितिक संख्याएं हैं, यानि नेच्टर नमबर है, और P plus Q plus R power 3, equal to 343, यानि 343, ये condition दिया हुआ है, एब हम देखिए, एक second condition भी दिया हुआ है, PQ plus QR plus P R equal to 11 हो, तो P का अधिकतम मान क्या होगा, ये आपको निकालना है, friend, इस परकार के question को देखिए कैसे solve करता हूँ, यहाँ पर condition दिया हुआ है, दिहां से देखिए, P plus Q plus R power 3, equal to दिया हुआ है, 343, राइट, R power 3, equal to, देखिए, 7 multiply, 7 multiply, 7, 343 हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो इसको आप लिख सकते हैं, P plus Q plus R power 3, equal to 7 power 3, तो ये power power cancel कर दिये, तो power power ये जब cancel कर दियेगा, तो P plus Q plus R के value निकल गया, 7, राइट, अब यहाँ पर question में क्या कर रहा है, कि एक condition और दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एक condition दिया हुआ है, P Q plus Q R, plus P R, equal to 11 दिया हुआ है, तो P का अधिक्तम मान निकाल लिए, कर राइक P का अधिक्तम मान क्या होगा, फ्रेंड, P का अधिक्तम मान के लिए ध्यान रखना है, Q and R का minimum value लेंगे, जब Q और R का minimum value लेंगे, तो P का अधिक्तम मान हमें निकल दाएगा, तो clear है, Q and R का कौन सा value लेंगे, minimum value रखना है, और new term value रखना है, Q and R का, चुकि यार natural number है, और natural number में सबसे छोटी संख्यां क्या होता है, 1 होता है, होता है ना प्राकेटिक संख्या में, 1 से ये स्टार्ट होता है, तो Q and R को मैं क्या लोगा minimum, तो बता दिए, जब Q and R को minimum लेंगे, उसमें natural number है, प्राकेटिक संख्या है, सब प्राकेटिक संख्या में सबसे छोटी संख्या 1 होता है, इसलिए Q का value हम क्या लेंगे, 1 लेंगे, यानि Q का value 1 लेना है, R का value भी हमें क्या लेना है, 1 लेना है, यानि Q और R का value 1 लेना है, तो अब देखिए, तो P का value कितना हो जाएगा, तो टोटल 7 है, तो 1 पलस 1, 2, तो P का value हो जाएगा, P पलस Q का value भी 1, R का value भी 1, अनि 7, तो P इकल 2 हो जाएगा, 7 माइनस 2, अनि P का maximum value कितना होगा, 5 होगा, तो देखिए, P का maximum value 5, option C, लेकिन आप यहाँ सोच रहे होंगे, तो इसका क्या जरूरी है, इसलिए यह condition दिया हुआ है, जब ऐसा इस condition को हम फुल्फिल करेंगे, P का value मैं लिया हो 5, तो रख कर देखिए तो P का value 5, Q का value 1, Q का value 1, R का value 1, Q भी 1, R का value 1, P का value 5, R का value 1, solve कीजिए, 5 plus 1 multiply 1, 1, 5 multiply 1, 5, 8 कीजिए, तो 11, दिखे, 11 आ रहा है, आनि इसको भी वह satisfy करता है, अगर गलत होता, तो इसको यह satisfy नहीं करता है, clear, सो P का maximum value कितना होगा, 5 यानि option C, right, अब मैं चलता हूँ, last question की ओर, If X, Y, Z are natural numbers, अगर X, Y, Z प्राक्रितिक संख्या है, और X plus Y plus Z 13 दिया हुआ, 13 दिया हुआ, यह condition दिया हुआ है, then what is the maximum value of X minus 2, Y plus 1, Z minus 3 का maximum value क्या होगा, फ्रेंड यहाँ पर देखिए, यह condition दिया हुआ, X plus Y plus Z equal to दिया हुआ है, 13, यह condition आपको पहले से दिया हुआ है, हमें निकालना है, किसका maximum value निकालना है, हमें X minus 2, Y plus 1, और Z minus 3 का maximum value निकालना है, फ्रेंड एक दिया हां रखना इस type के question में, जहाँ minus होगा, उसका value maximum होगा लेंगे, जहाँ plus sign देखिए, उसका value minimum लेंगे, क्या, जहाँ minus होगा, उसका value maximum रखेंगे, जहाँ plus होगा, उसका value minimum रखेंगे, तो आप देखिए, राफ में देख लिजिए, जब X के value मैं 5 रखता हूँ, तो 5 minus 2 कितना होगा, 3, X minus 2 का value कितना होगा, 3, यानि X minus 2 का value 3 हो आजाएगा, और Z के जगा पर कितना मैं रखूँगा, उसका value 3 आजाएगा, difference, Z के जगा पर 6 अगर रखते हैं, Z अगर 6 रखते हैं, तो 6 minus 3 भी आजाएगा, 3 दोनों का value equal लेना है, यानि हमें X के value क्या लेन है, 6 लेना है, clear, तो आप देखिए, जब मैं X का value 5 लेता हूँ, और Z का value 6 लेता हूँ, मैं क्या बताया हूँ, minus के case में maximum value लेंगे, आप पलस के case में minimum लेंगे, right, total value कितना है, 13, तो आप बताएगे, Y का value कितना हो जाएगा, 5 पलस 6 मिलका 11 होगा, होगा न, अग total है 13, तो Y कि value कितना हो जाएगा, 2 होगा, 5 पलस 2, 7, 7 पलस 6, 13, clear, तो आप रख दीजिए इसमें, so X के जगा पर 5 रखिए, तो 5 minus 2, Y के place पर 2 रखिए, तो 2 plus 1, अग Z के जगा पर 6 रखिए, तो 6 minus 3, equal to, 5 में 2 चला जाएगा, 3, 2 plus 1, 3, और 6 minus 3, 3, यानि 27 इसका answer होगा, यानि इससे बड़ा value इसका नहीं हो सकता है, maximum value यह हैगा 27, अद दूसरा value आप रख कर देखिए, maximum value उतनों होगा यह नहीं, maximum value में कितना होगा 27 होगा, so friend यह वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा होगा, please like, share, subscribe करना नहीं भूलें, जाहिंद